माने सलशेरू, अब माने अर्थमंत्री श्री ग्यानेंद्र बहादर कारकिलाई बक्तब्य सहिद आबो 2024-25 को राजसरो ब्येपो बार्शिक अनुमान माथी सामाने चलफल प्रारम्ब गरियेश भनी प्रस्ताप्रस्तत गर्न अनुमती दिन छुँ झाल झाल सम्मानिय स्वामख मोदे नेपाल को समिधान को धारा एक से उन्नाइस को वेवस्ता बमजीम 2004 जेश्ट पंद्र गते आर्थिक वर्ष 2004 पचात्तर को राजस्वर ब्येको अनुमान एस सम्मानित सदन मा प्रस्तूत भय लगतते हामी सवय इस्तानियता को निर्बाचन मा भय को उदा एस उपर को छल्फल को समय पनी पचिश्वर न गयो समस्त मा बजेत प्रस्तूत गरदा निर्बाचन आचार समीता लाईव भय को अवस्ता होंदा सर्खाले नाय कारेक्रम लेरा आनु सकनी इस्तिती पनी थिये नौ येस परिस्तिति मा साबिक के नीती तथा का अरेक्रम रूलाई निरंतरता दी सदनमा राजस्वर बेव को अनुमान पेस गरियेकु थियो आगा मी आर्थिक बर्षक लागी रू 12 खरव 78 अर्व 99 करोड खर्चगरने गरी प्रस्ताब गरियेकु छा यो खर्चको अनुमान सालू आर्थिक बर्षको बिनियोजन को तु प्रस्ताबित बजेट समर्चनामा चालू खर्चको हिस्सा 22 दसमलाव 8 पर्थिक पुजिगत खर्च 26 दसमलाव 2 पर्थिक रद वित्य व्यवस्ता मा 11 पर्थिक रहेकु छा नेपाल को समिधान को अनुशुची आठमा व्यवस्ता गरियेका इस्तानियता को अधिकार छेत्र का विशेरमा चंचालन का लागी सुरोत्र साधन को हस्तांत्रन गर्ना आगामी आर्थिक बर्षमा हुने प्रदेश्र संगिय समस्त को निर्वाचनलाई आवस्यक पने रकम को प्रबंद गर्ना रभुकम पो पशी को पुन निर्वाण अवियान समय बद्ध रूप पां संपन्र गर्ना साधन र स्रोत को अवाब नहुने गरी रकम बीनोई जन गरे को कारण नाय कारेक्रम नल्याई साबिक के कारेक्रम हरूलाई निरंतरता दिदापनी बजेट को आकारमा के बृद्धी गर्न परेक हो चालू आर्थिक वर्ष माहसिल भयका आर्थिक विकास का परिशुच करूलाई आगामी वर्षमा थप मजबुद बनावना का लागी साथ दसमलब दू परतिशत को आर्थिक विद्धी समस्टि गत आर्थिक इस्थायत्तो र वित्य संतुलन कायम राखने उद्धिस से राखे कुछ बजेट को खर्च विवर्णी स्रुत राजस्चु बाट रू साथ खरव तीश अरव सामा फिरता प्राप्ति बाट रू पंद्र अरव बैदेशिक अनुधान बाट रू बहत्तर अरव सत्र करूण बैदेशिक रिन बाट रू दुई खरव 14 अरव तीन करूण आंतरिक रि शरब रचालू आर्थिक वर्चको नगत मौजदाबाट रूँ एक खरब दुई अरब त्रियत्तर करोण रहे को छबुलुक को संचालन का लागी आवसेक आंतरिक सोथ को बेवस्तापन गरने सिल्चिलामा आर्थिकेन दुयजार तिरहत्तरमा भयका बेवस्तारमा सामन्य प पार घाटा नियुनिकरन गरन सहयक पुर्यावने राजस्यो प्रणाली लाई समन्याइक र लगानी मैत्री बनावने ठप कर का स्रोतरू पैचान गरने तथा गयर कर का कर दर हरुलाई लागत प्रभावी बनावने उद्देश्यका साथ राजस्यो निती राजस्यो प्रश प्रसाशन संचालन गरनी लक्षे लिएकुछा। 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 बजेट को प्रभापकारिक कारेनेन मार्फत, मुलुकलाई, आर्थिक सम्रिद्धी को मार्गमा अगारी बढ़ाई, आर्थिक तथा सामाजिक रूप मां पचिपरेका छेत्र को विकास, सिमान्त क्रित, जन्ता को जीवनिस्तर उठाउनी रब परिवर्तन को महसुस गरनी बा सन्माननी सवामुख मोदै को अनुमतिले आर्थिक बर्ष द्याजार चोहतर पचत्तर को राजस्च र व्याग को बार्षिक अनुमान माथी सामन्नी छलपल प्रारम गरियस्पनी प्रस्ताप गर्दचो धन्यवाज जय नेपाल